एक गांव के एक घर में आए पुलिस वाले को देखिए, जो हनीमून किडनैपिंग की जांच करने आए और लड़की को बरामद करने आए। पर इस हनीमून किडनैपिंग का रोचक पहलू जब आप जानेंगे तो हैरत में पड़ जाएंगे, क्योंकि एक ऐसी प्रेम कहानी है जिसमें सारा कुछ है। प्यार है, यातनाएं हैं और फिर शादी भी है। यह पूरी कहानी शुरू होती है रात के बारह बजे से, जब अंधेरी रात में प्रेमी का घर का दरवाज़ा किसी ने पीटा और प्रेमी ने दरवाज़ा खोला तो सामने प्रेमिका को देखकर वह चौंक पड़ा। प्रेमिका बदहवास थी, डरी हुई थी। थोड़ी देर के लिए तो प्रेमी सन्न रह गया, पर जब प्रेमिका घर के भीतर आई तो प्रेमिका ने सीधे कहा कि वह अभी शादी करना चाहती है। युवक कुछ समझ पाता कि प्रेमिका ने कहा कि आज उसकी जान बच गई है, इसलिए वह चाहती है कि जल्दी शादी कर ले ताकि कोई उसको उससे अलग नहीं कर सके। प्रेमिका के आने की खबर कानों कान गांव के लोगों को हो गई। लोग भी इकट्ठा हो गए और उसी देर रात दोनों प्रेमी प्रेमिका ने शादी रचा लिया। मामला बिहार के सुपौल जिला के सदर थाना क्षेत्र के बसबिट्टी गांव का है, जहां घर वालों से जान बचाने के लिए एक प्रेमिका अपने घर से देर रात भागकर प्रेमी के घर पहुंच गई। इसके बाद प्रेमी के घर वालों ने प्रेमी और प्रेमिका को शादी के बंधन में बांध दिया। दरअसल प्रेम प्रसंग के एक मामले में घर वालों की यातना से तंग आकर एक लड़की देर रात अपने घर से भाग निकली। इसके बाद लड़की सीधे अपने प्रेमी के घर पहुंच गई, जहां लड़की की जिद के बाद प्रेमी के घर वालों ने उसी रात दोनों की शादी करवा दी। हालांकि इस मामले में प्रेमी और प्रेमिका दोनों नाबालिग बताए जा रहे हैं। लिहाजा सूचना पर पहुंची सदर पुलिस ने प्रेमी जोड़े से पति पत्नी बने दोनों को पूछताछ के लिए थाने ले गई। अब आपको पूरा मामला बताते हैं। दरअसल यह पूरा मामला प्रेम प्रसंग से जुड़ा हुआ है। सुपौल के बसबिट्टी गांव का प्रेमी करीब दो साल से पास के गांव के एक लड़की से प्यार करता था। इसी बीच लड़का अपने माँ-बाप के साथ दिल्ली चला गया, पर दोनों का प्रेम खत्म नहीं हुआ। दोनों मोबाइल पर जुड़े हुए थे और इसी बीच लड़का आगे की पढ़ाई करने के लिए इंटर में एडमिशन लेने गांव लौट आया। इसी बीच दोनों के प्रेम संबंध की जानकारी लड़की के घर वालों को हो गई। उन्होंने लड़के को धोखे से अपने घर बुलवाया और प्रेमिका के सामने उसकी जमकर पिटाई कर दी। इसी पिटाई के दौरान लड़की को भी यातना दी गई।
लड़के की पिटाई की खबर जब पुलिस को लगी तो पुलिस ने लड़के को लड़की के घर से बरामद किया। इसी बीच लड़की के घर वालों ने अपनी बेटी की हत्या की साजिश रचने लगे कि इसकी जानकारी प्रेमिका को हो गई और वह घर से रात को भाग निकली और लड़के के घर पहुंचकर शादी कर ली। लड़की ने आरोप लगाया कि घर में उसके परिजन उसे प्रताड़ित कर रहे थे और उसके शरीर पर जख्म दे रहे थे।
सर हम इस लड़की के घर घुस गए थे ये बुलाई थी हमको।
फोन करके बुलाई थे।
जी सर तो हम घुस सर वो पता नहीं कोई कारण होगा तो हम गए ना तो सर इसका मम्मी सब इसका भाई सब मतलब घर लगा दिया बंद कर दिया हमको मारने लगा हमको।
क्यों बुलाई थी?
ये लड़की हमको बहुत बचाने की कोशिश किया लेकिन वो सब नहीं छोड़ा। एक लड़का को युवक को बुला के मतलब मेरा पैर हाथ बंधवा दिया बहुत मारा। मेरा बचने का चांस नहीं था सर इतना मारा।
फिर कैसे बचे तुम?
प्रशासन सर वहाँ समय पर पहुँचा अगर नहीं पहुँचता तो हम मर जाते। इस टोला से अगर कोई भी जाता था ना सर तो उसको मतलब गाली देकर मार कर भेजा देता था।
फिर लड़की तुम्हारे पास कैसे आ गई फिर?
सर आज रात में ये लड़की मतलब बारह एक बजे रात को इसको मतलब काटने के लिए ले जा रही थी तो ये उधर से भाग के कैसे भी करके आ गई मेरे घर।
तुमको फोन भी की थी रात में?
नहीं सर हमको कुछ नहीं पता।
ये बोल दिए जो हम फोन किए तो यहाँ से आदमी गया हमको बचा।
मेरे भैया को सर किया था।
तुम्हारे भैया को फोन किया था।
जी सर।
क्या नाम है तुम्हारा?
सुनील कुमार।
तो लड़की बता रही है कि हम माँ बाप मारपीट किया इसलिए ये लड़का के पास स्वयं आ गई है। अब इसके बाद जो हो अगला कार्रवाई।
देखते हैं सर लड़का लड़की दोनों को ले जा रहे हैं।
तो लड़का लड़की को तो ले जाना यहाँ से जरूरी है, दोनों अभी नाबालिग है। इसके बाद अगला कार्रवाई में जैसा हो।
बहरहाल इस प्रेम कहानी में दिलचस्प मोड़ तब आया जब लड़के ने शादी की और लड़की के परिजनों ने लड़के और उसके फैमिली पर किडनैपिंग का आरोप लगा दिया। पर लड़की की बात सुनकर पुलिस वाले भी असमंजस में पड़ गए कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्योंकि मामला प्रेम प्रसंग और शादी से जुड़ा हुआ था और लड़की अपने पति और उसके परिवार के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। खुलासा के लिए सुपौल से सुभाष चंद्रा की ये खास रिपोर्ट।